हेलो डियर स्टूडेंट्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का अपने चैनल Target Semester पर। आज राजनीति विज्ञान की ये पांचवी क्लास है जिसमें हम बात करने वाले हैं राजनीति विज्ञान का आधुनिक दृष्टिकोण, यानी कि जो मॉडर्न अप्रोच है यहाँ पे Political Science की, उसके विषय में चर्चा करेंगे। लेकिन इसके पहले जो हमने क्लास ली थी जिसमें हमने आपको बताया था ट्रेडिशनल अप्रोच के बारे में, अगर आपने ट्रेडिशनल अप्रोच वाली वीडियो नहीं देखी है तो जाकर पहले उसको देख लीजिए, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वरना यहाँ पर आपको कुछ भी समझ में नहीं आने वाला है। क्योंकि कोई भी, मान लीजिए एक सिक्का होता है, एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, तो किसी एक पहलू को समझे बिना हम दूसरे पहलू को नहीं समझ सकते हैं। उसी प्रकार से यही है। और अगर आपने पहली, पहली वीडियो नहीं देखी तो उसको देख लीजिए, वरना यहाँ पर कुछ भी नहीं समझ में आने वाला है, कुछ भी आपके पल्ले नहीं पड़ेगा, सब कुछ आपके सर के ऊपर से जाएगा। ठीक है, तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक, सब्सक्राइब कर लीजिए। Lucknow University BA first Semester राजनीति विज्ञान के जितने छात्र हैं Sarathi बैच की सीरीज़ में आप सभी का स्वागत है। और अगर आपने Sarathi बैच को अभी तक परचेज़ नहीं किया है तो परचेज़ कर लीजिए, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर के आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर नहीं कर पा रहे हैं तो WhatsApp नंबर भी वहीं पर दिया हुआ है, आप Contact कर सकते हैं कि कैसे ज्वाइन करना है। ओनली 99 रुपीज़ प्राइस है यहाँ पे, जहाँ पर आपको यहाँ, अ, समझने के लिए कैसे क्वेश्चंस आते हैं विद आंसर्स, कितना लिखना पड़ता है, आंसर राइटिंग स्किल्स क्या होती हैं, कितना कैसे लिखना है, ये सारी चीज़ें जानकारी मिल जाएगी। और वहाँ पे कुछ, वहाँ पे क्विक रिवीजन के लिए नोट्स भी आप लोगों को अलग पीडीएफ के माध्यम से अवेलेबल होंगे। ठीक है, फिलहाल हम टॉपिक पर बात करते हैं, थोड़ा सा बेसिक तरीके से चलते हैं, चीज़ों को समझाने का प्रयास अच्छे से करते हैं, ताकि अगर आपने जो पहली क्लास नहीं देखी उसको देख लीजिएगा। ठीक है, लेकिन फिर भी हम थोड़े पॉइंट्स उठाते हैं। पहले हम समझते हैं कि ये जो ट्रेडिशनल अप्रोच थी, जो परंपरागत दृष्टिकोण था, उनका क्या कहना था। दरअसल एक शब्दों में आप लोग समझ लें कि जो परंपरागत दृष्टिकोण था उनका मानना था कि जो राजनीति विज्ञान है, जो राजनीति विज्ञान है वो सिर्फ राज्य और सरकार का अध्ययन है। जो ट्रेडिशनल अप्रोच, पूरा जो पिछला चैप्टर था वो इसी पे बेस्ड था, यानी ट्रेडिशनल अप्रोच के जितने भी परंपरागत दृष्टिकोण के यहाँ पर विद्वान थे उन्होंने सिर्फ इस आधार पर पूरी अपनी परंपरागत दृष्टिकोण को विकसित किया। उन्होंने बताया कि जो राजनीति विज्ञान है वो राज्य और सरकार का अध्ययन है। उसके पहले मतभेद हुआ कि राजनीति विज्ञान क्या है, राजनीति विज्ञान को क्या अन्य स-, अ, नामों से पुकारा जा सकता है, उस पर हमने पहले चर्चा की थी, वो बेस था वहाँ आपका, हमने समझा। लेकिन उसके बाद हमने देखा कि जो राज्य और सरकारों का उन्होंने अध्ययन बताया कि राजनीति विज्ञान राज्य और सरकारों का अध्ययन है, इस आधार पर उन्होंने तीन चीज़ें बताई थी। आपको पता होगा, एक था दर्शनात्मक, दूसरा था ऐतिहासिक और तीसरा था संस्थात्मक, ठीक है। मैंने शॉर्ट में लिख दिया है, आई लो समझ में आ गया होगा, पिछली वीडियो में हमने ही बताया था। और ये जो राज्य सरकार का अध्ययन है ये तीनों आधारों के आधार पर ही आधारित है, ठीक है। जो तीन इसके आधार हैं, दर्शन, इतिहास और संस्था, इन्हीं पर आधारित है राज्य और सरकार का अध्ययन। उसी के आधार पर निकाला गया है आपका परंपरागत दृष्टिकोण कि राजनीति विज्ञान क्या है। परंपरागत दृष्टिकोण के अनुसार राजनीति विज्ञान राज्य और सरकार का अध्ययन है। तो इस पर बात कर लेंगे। यानी कि कोई भी चीज़ अगर हम राजनीति विज्ञान में अध्ययन करते हैं, वो हम परंपरा, एक सेकेंड, यदि हम कोई भी बात राजनीति विज्ञान का अध्ययन करते हैं परंपरागत दृष्टिकोण के अंतर्गत, तो वो सारी चीज़ें राजनीति विज्ञान, राज्य और सरकार के अध्ययन के अंतर्गत आती हैं। और राज्य और सरकार का जो अध्ययन है वो हम ऐतिहासिक अध्ययन किए बिना हम राजनीति विज्ञान नहीं निकाल सकते हैं परंपरागत दृष्टिकोण के आधार पे। हम संस्थात्मक का, संस्थाओं का अध्ययन किए बिना हम उसको नहीं निकाल सकते हैं। और जब तक हम दर्शन का अध्ययन नहीं करेंगे उस संदर्भ में, तो हम राजनीति विज्ञान का अध्ययन नहीं कर सकते हैं परंपरागत दृष्टिकोण के आधार पे, यानी कि राज्य और सरकार के अध्ययन के स्वरूप के तौर पर, ठीक है। लेकिन एक चीज़ समझना है, अब हम यहाँ पर उसको थोड़ा सा और शॉर्ट कर, कर रहे हैं, थोड़ा सा संक्षेप में समझाते हैं कि जो परंपरागत दृष्टिकोण है वो अरस्तु से शुरू हुआ और पूरी तरीके से दर्शन पर आधारित था। पहली चीज आपको समझनी है। अब यहाँ पर आपको कुछ चीजें समझने वाली हैं, जैसे जो परंपरागत दृष्टिकोण है उसका पूरा आधार दर्शन भी था, यानी दर्शनात्मक रूप से जो अरस्तु के समय से शुरू हुई राजनीति की व्याख्या वो दर्शन पर आधारित थी। दर्शन का मतलब होता है कि क्या होना चाहिए, कैसे होना चाहिए, मतलब अगर कोई समस्या है तो उसका समाधान क्या होना चाहिए। हम सिर्फ कल्पना करते हैं, उसके बारे में कोई भी तथ्य प्रमाणित नहीं करते हैं, किसी भी प्रकार की कोई साक्ष्य उपलब्ध नहीं कराते हैं जिससे उस समस्या का हल यथासंभव हो सके। हम बस इतना इमेजिन कर लेते हैं, हम बस इतना एज्यूम कर लेते हैं चीज़ों को कि शायद अगर ये प्रॉब्लम आ रही है तो ऐसी समस्या होनी चाहिए, हम उसके लिए करते कुछ नहीं है। तो परंपरागत दृष्टिकोण भी कुछ इसी प्रकार का था, ठीक है। तो इसी के विषय में हम पहले चर्चा कर चुके हैं, लेकिन अब ध्यान रखना है जो आधुनिक दृष्टिकोण है, यहाँ पर आपको दो दृष्टिकोण नजर आएंगे, एक व्यवहारवादी और एक उत्तर व्यवहारवादी। व्यवहारवादी दृष्टिकोण के विषय में आज हम बात करने वाले हैं, ठीक है, और व्यवहारवादी के विषय में हम लोग बात करेंगे टुमारो, यानी कि कल, ठीक है, सॉरी पोस्ट बिहेवियरलिज्म के बारे में, ठीक है। आज का टॉपिक है व्यवहारवाद यानी कि बिहेवियरलिज्म। पोस्ट बिहेवियरलिज्म हम लोग कल अध्ययन करेंगे। तो यहाँ पे व्यवहारवाद जो है, आखिर व्यवहारवादी लोग थे कौन, आखिर इसका यहाँ पर उदय क्यों हुआ व्यवहारवाद का, इस चीज़ को समझना है। इसकी एक स्टोरी है।
मान लीजिए कि आपको हम प्रैक्टिकल एग्जाम्पल पहले देते हैं, फिर उसके बाद हम जो इसके फैक्ट्स हैं उस पर बताएंगे। मान लीजिए कि आप किसी भी काम को करना चाह रहे हो, ठीक है, आपने एक पद्धति ढूंढी, एक आपने टेक्निक ढूंढी, एक तरीका ढूंढा कि मान लीजिए आप एग्ज़ाम क्रैक करना चाह रहे हो, आपने सोचा कि ये वाला जो एग्ज़ाम है यूपीएससी का, हमने अगर इस स्ट्रैटेजी से पढ़ाई की तो इस स्ट्रैटेजी के पॉइंट ऑफ व्यू से हम इस एग्ज़ाम को क्रैक करेंगे, और उसके लिए आपको किसी ने गाइड किया था, ठीक है। तो आपने उनकी बताई गई स्ट्रैटेजी के अनुसार काम किया और अपने यूपीएससी एग्ज़ाम दिया, लेकिन वो क्रैक नहीं हुआ। तब आपको समझ में आया कि इन्होंने जो चीज़ें बताई थी वो हमारे एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सही नहीं थी और हमारा एग्ज़ाम क्रैक नहीं हो पाया, अब हम क्या करें। तो आप कहोगे कि कोई अच्छा हम यहाँ पे टीचर देखते हैं, उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे पढ़ाई करेंगे और पढ़ाई करने के अनुसार हम अपने यूपीएससी एग्ज़ाम देंगे और वो एग्ज़ाम हमारा क्रैक हो जाएगा। आपने ऐसा एज्यूम कर लिया, ऐसा सोच लिया, ठीक है। और इसके बाद जब आप एग्ज़ाम देने गए, लेकिन वहाँ पर माहौल देख करके आपको लगा कि चीज़ें सही हैं, हमारे फेवर में हैं, क्योंकि आपने क्वेश्चन पेपर देखा, आपने को, आ, क्या कैसे क्वेश्चन आते इसका पहले से आपको अध्ययन हो गया था, एक सीख तो मिली गई थी कि कैसा, तो सीख का मिलना यहाँ पर एक ऐतिहासिक अध्ययन हो ही गया, इतिहास भी यहाँ से जुड़ा हुआ है, ठीक है, इतिहास। और इस पर बात करें तो आपका एग्ज़ाम क्रैक हो गया। अब क्रैक हो गया, आपको लगा कि हाँ ये शायद पद्धति सही है, ये क्रैक नहीं हुआ, आप और नज़दीक जाकर वहाँ पर रुक गए, तो आपको लगा कि ये जो पद्धति है हमारी ये अच्छे से काम करेगी। तो इसी आधार पर व्यवहारवाद को लाया गया कि जब आपके साथ कोई घटना घटित हो जाती है और वो आपके फेवर में नहीं होती है, या आप जिससे आशा कर रहे होते हैं वैसी वो आशा के अनुरूप नहीं होती है, तब आप किसी दूसरी पद्धति का यहाँ पे उपयोग करते हो। वही तरीका था यहाँ पर व्यवहारवाद के रूप में जो एक उदय हुआ उसका, कि जिस राजनीति विज्ञान को हम राजनीति विज्ञान समझ करके उसके अनुसार राजनीतिक क्रियाकलापों का अध्ययन कर रहे थे या राज्य और सरकार के आधार पर हम अध्ययन कर रहे थे, वो चीज़ें तब हमारे लिए आ, सही नहीं हुई साबित हुई जब प्रथम विश्व युद्ध और द्वितीय विश्व युद्ध जैसी घटनाएं सामने आ गईं। तो आपका यहाँ पर निष्कर्ष क्या निकला कि प्रथम विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध की आपकी घटना हो गई, इसका मतलब कि जिस राजनीति विज्ञान के पद्धति पर हम लोग काम कर रहे थे वो सही नहीं है, उसमें बदलाव की ज़रूरत है, उसमें उसमें आवश्यकता है परिवर्तन की। उस परिवर्तन को लाने के लिए इस व्यवहारवाद का जन्म हुआ। व्यवहारवादी दृष्टिकोण में आपने नाम सुना होगा मेरियम का, जो कि अमेरिका के संस्थान से जुड़े हुए थे। मेरियम ने यहाँ पर बात कही। अब हम पहले एक बात समझ लेते हैं। मेरियम की बात थी, उन्होंने कहा कि जो परंपरागत दृष्टिकोण है वो सिर्फ कल्पनाओं पर आधारित है, वो दर्शन पर आधारित है। उनका कहने का मतलब था कि द्वितीय विश्व युद्ध अगर घटना हुई है, द्वितीय विश्व युद्ध हुआ है, तो राजनीति विज्ञान क्रियाकलाप में सही नहीं था, क्योंकि वो सब कल्पना करता था, वो सोचता था कि क्या होना चाहिए, कोई तथ्य प्रमाणित नहीं करता था किसी भी चीज़ को लेकर, कोई फैक्ट्स नहीं करता था। तो उन्होंने माना कि इसके लिए सबसे पहला जो हमें यहाँ पर अध्ययन करना चाहिए वो इंडिविजुअल का अध्ययन करना चाहिए, व्यक्तिगत व्यक्ति का अध्ययन करना चाहिए, ठीक है। तो इसी के आधार पे जो व्यक्ति का आधार पर अध्ययन है या दृष्टिकोण है उसका यहाँ पर प्रतिपादन हो गया कि राजनीति विज्ञान का अध्ययन हमें सिर्फ राज्य और सरकार यानी संस्थाओं के माध्यम से नहीं करना चाहिए। उसमें जब तक हम व्यक्तिक आधार को नहीं जोड़ेंगे तब तक हम अध्ययन कैसे कर सकते हैं। जब तक हम व्यक्तिक आधार को नहीं जोड़ेंगे उसका अध्ययन कैसे कर सकते हैं, क्योंकि जो व्यक्तिक गतिविधियां होती हैं, जो राजनीतिक गतिविधियां होती हैं, जो राजनीतिक क्रियाकलाप होते हैं, वो व्यक्ति के माध्यम से ही किए जाते हैं। और व्यक्ति राजनीति जीवन का एक बहुत महत्वपूर्ण पक्ष होता है, जो उसके संदर्भ में वहां पर जाते हुए वो जितने भी गतिविधियां होता है, क्रियाकलाप होता है, वो करता है। राजनीतिक गतिविधियां हम भी तो करते हैं, हम भी जाते हैं, वोट देने जाते हैं, तो व्यक्ति तो कहीं ना कहीं सम्मिलित है ना उन चीज़ों में। तो व्यक्ति के आधार पर इन्होंने बात कही। फिर बात उठी यहाँ पर डेविड ईस्टन का नाम सुना होगा, व्यवहारवाद के प्रणेता के या जनक के रूप में माने जाते हैं डेविड ईस्टन। तो डेविड ईस्टन ने आनुभविक आधार पर यानी कि इंप्रेसियल के आधार पर यहाँ पर बात कही कि व्यवहारवाद में इस तत्व को भी शामिल किया जाना चाहिए, ये भी एक पद्धति के तौर पर काम करेगा। कैसे करेगा आनुभविक आधार, आधार पे? वो आनुभविक आधार पे इस वजह से काम करेगा कि कोई भी घटना अगर घटित होती है तो वो अनुभव के आधार पर होनी चाहिए, क्योंकि अगर हम अनुभव के आधार पे फैक्ट्स निकाल लें तो ही वो चीज़ें हमारे लिए साइंटिफिक मेथडली हो सकती हैं, मेथड हो सकता है, वो हमारा साइंटिफिक मेथड काम कर सकता है, ठीक है। कैसे? हम अगर किसी भी चीज़ को सिर्फ कल्पना कर लें कि ऐसा नहीं, अगर मान लीजिए स्टेट का ही ले लें कि एक ऐसा स्टेट होना चाहिए, एक आदर्श राज्य होना चाहिए, आदर्श राज्य कैसा होना चाहिए, क्या पता वो ऐसा ना हुआ तो, तो आप क्या करेंगे। इसके लिए इन्होंने कहा कि हमारे साथ कुछ घटनाएं हुई होती हैं, उन घटनाओं का हमें अनुभव प्राप्त हुआ होता है, उस अनुभव के आधार पर बता सकते हैं कि परिस्थितियों के अनुरूप हम चीज़ों को कैसे बदल सकते हैं, ठीक है। तो हमारे पास तथ्य इकट्ठे होने चाहिए, जब तक तथ्य नहीं होंगे, जब तक फैक्ट्स नहीं होंगे, तब तक हम राजनीति विज्ञान का सही से अध्ययन नहीं कर सकते हैं। और ये फैक्ट्स होने क्यों जरूरी हैं? क्योंकि हमें पता है, हमें इस चीज़ का पता लगाना है, सॉरी, हमें इस चीज़ का पता लगाना है कि कोई भी अगर समस्या हो रही है तो उसके लिए हल क्या हो सकता है, उसके लिए सॉल्यूशन क्या हो सकता है किसी भी प्रॉब्लम का, ठीक है। इसलिए फैक्ट्स यानी अनुभव के आधार पर चीज़ों को एकत्र करने की बात कही, संकलित करने की बात कही यहाँ पे डेविड ईस्टन ने। इसके बाद इन दोनों मेथड को अगर आप मिलाते हो, ध्यान रखना, इन दोनों मेथड को अगर आप मिलाते हो तो एक और मेथड यहाँ पे क्रिएट होता है, वो है वैज्ञानिक आधार पर, यानी कि वैज्ञानिक पद्धति के आधार पर भी राजनीति विज्ञान का अध्ययन किया जा सकता है। टोटली इन तीनों पद्धतियों का अगर हम संकलन करेंगे, इन तीनों पद्धतियों के आधार पर राज्य सरकार के अध्ययन को जोड़कर देखेंगे तो राजनीति विज्ञान का हम अध्ययन कर सकते हैं। अच्छा, ये वैज्ञानिक आधार पर क्यों कहा गया? भैया, अनुभव के आधार पर आपने तथ्यों को प्राप्त किया, उन तथ्यों की जो प्रामाणिकता है, आप उसको कैसे प्रमाणित करोगे कि वो तथ्य सही है कि गलत है? वो साइंटिफिक मेथड पे होगा। कोई तथ्य आपने चुराया, आप कल्पना के आधार पे नहीं कह सकते हो कि वो मेथड या, या वो तथ्य जो हमने प्राप्त किया है अनुभव के आधार पे वो सही है या वो सही हो सकता है। हो सकता है नहीं, आपको प्रमाणित करना पड़ेगा वैज्ञानिक पद्धति के माध्यम से, हाँ वो सही है। तो उसको प्रमाणित करने के लिए हमें व्यक्तिक आधार पर जो अनुभव प्राप्त होते हैं या व्यक्तिक आधार पर अध्ययन करना पड़ेगा। अब व्यक्तिक आधार पर अध्ययन क्यों करना पड़ेगा? क्योंकि घटनाएं हम लोगों के सामने ही घटित होती हैं। राजनीतिक क्रियाकलापों में मनुष्य पूरी तरह से सम्मिलित होता है और जब तक आप मनुष्य को सम्मिलित नहीं करोगे राजनीतिक क्रियाकलापों में, एक व्यक्तिक, उन्होंने कहा कि हम पहले समूह के आधार पर अध्ययन करते थे कि समूह का कोई भी मत हुआ उसको ले लेते थे, लेकिन मनुष्य यानी व्यक्तिक आधार पर अगर आप अध्ययन कर रहे हो, क्योंकि राजनीतिक क्रियाकलाप में जो व्यक्तिक एक इंडिविजुअल पर्सन होता है उसका बहुत बड़ा महत्व होता है, ठीक है। तो इन्होंने इस बातों पर या फोकस किया। तो इसी आधार पे वैज्ञानिक पद्धति का यहाँ पर यानी साइंटिफिक मेथड मेथडोलॉजी थी, इसका यहाँ पर जन्म हो गया, ठीक है। तो ये ची-, तीनों चीज़ें आपको ध्यान रखनी। सबसे इंपॉर्टेंट इसमें जो है वो है व्यक्तिक आधार। इन्होंने कहा कि जब तक हम व्यक्तिक आधार पर अध्ययन नहीं करेंगे तब तक हम राजनीति विज्ञान के अध्ययन को समझ ही नहीं सकते हैं। तो ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप समझ लीजिए, ठीक है। व्यक्तिक आधार ये जो थर्ड वाला है, लेकिन हमने इसको वैज्ञानिक आधार से जोड़ना था, इसी वजह से हमने पहले इसको बताया, क्योंकि यहाँ पर जो मैरियम थे इनके माध्यम से बताया गया और आनुभविक आधार की जो यहाँ पर पद्धति बताई गई थी वो डेविड ईस्टन के माध्यम से बताई गई, ठीक है। इस चीज़ को यहाँ पर अच्छे से समझ लेना है और पूरा व्यवहारवाद इसी पर आधारित है। आगे चल करके हम उत्तर व्यवहारवाद के विषय में भी बात करेंगे, लेकिन अब यहाँ पर थोड़ा सा हम और अच्छे से समझ लेते हैं इन चीज़ों को एक बार फिर से। ये तो थी जो फैक्चुअल तरीके से अगर उन्होंने बताया कि चीज़ें हमारी हो जाएंगी अगर व्यक्ति को, वैज्ञानिक को, अनुभवी को, इन चीज़ों के आधार पे हम राजनीति विज्ञान का अध्ययन कर सकते हैं। केवल राज्य और सरकार के अध्ययन के आधार पे हम राजनीति विज्ञान का अध्ययन नहीं कर सकते। तो इस आधार पर ऐसे हम कह लें कि राजनीति विज्ञान का अध्ययन, यानी कि निष्कर्ष एक निकल कर आ रहा है कि राजनीति विज्ञान का, हमने पहले ही चैप्टर में इस बात का उल्लेख कर दिया था कि राजनीति विज्ञान का जो अध्ययन है आधुनिक दृष्टिकोणों के आधार पर कहा जा सकता है या कहा जाता है कि आप इसका अध्ययन सिर्फ राज्य और सरकार के अंतर्गत नहीं कर सकते हो, या फिर राज्य सरकार का मतलब हुआ संस्थात्मक तरीके से इसका जो अध्ययन है वो आप हमारे मानव जीवन जो एक इकाई के रूप में काम करता है उसके जितने भी पक्ष हैं, चाहे आर्थिक हो, राजनीतिक हो, सामाजिक हो, मनोवैज्ञानिक हो, उन सबका अध्ययन करना पड़ता है, ठीक है। तो मान लीजिए मनुष्य है, मनुष्य के जीवन की ये भी पक्ष है, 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 ये भी। तो अब तक हम अध्ययन कर रहे थे तो राजनीतिक आधार पे, लेकिन इन्होंने कहा कि ये जो राजनीतिक है इसको भी जोड़ा जाना चाहिए। ऐसा नहीं इन्होंने कहा कि नहीं जोड़ा जाना चाहिए, लेकिन हमें अपने जीवन के और पक्षों का भी यहाँ पे और पक्षों को भी सम्मिलित करना चाहिए, उनको नहीं हटाना चाहिए, क्योंकि बिना उनके हम राजनीति विज्ञान का अध्ययन नहीं कर सकते। अब राजनीति विज्ञान का बिना उनके अध्ययन क्यों नहीं कर सकते? इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि हमने क्या कहा है, राजनीति विज्ञान का अध्ययन वैधानिक व्यक्तिक आधार पर होना चाहिए। और जब भैया राजनीति विज्ञान का अध्ययन व्यक्तिक आधार पर होगा तो व्यक्तिक जो क्रियाकलाप होते हैं वो तो जीवन के सभी पक्षों से संबंधित होते हैं ना, वो सिर्फ राजनीतिक पक्ष से संबंधित नहीं होते हैं। हम राजनीतिक क्रिया करते हैं और इसी आधार पर तो राजनीति विज्ञान का अन्य सामाजिक विज्ञानों के साथ संबंध का एक जो हमने पहले पाठ कराया है वो निकल कर आया था, उसी आधार पर चैप्टर बन गया। क्योंकि जो आधुनिक दृष्टिकोण है उनका ही मानना था कि केवल राजनीतिक पक्ष को नहीं, मानव जीवन के जितने भी पक्ष हैं सबका अध्ययन करना चाहिए। तो कहीं ना कहीं इस पूरे व्यवहारवाद में जितना भी हमने पढ़ा है सारी चीज़ें कहीं ना कहीं से इंटरलिंक हैं। अगर आप इनको समझ गए तो सब कुछ समझ जाओगे। एक बार फिर से अगर हम देखें तो बहुत ही संक्षेप में चीज़ों को समझा देते हैं, अगर आप लोग अच्छे से तो चीज़ें आपको समझ में आएंगी, ठीक है, ध्यान रखिए। एक चीज़ और हाँ समझ लो कि ये मूल्यों के आधार पर, ऐसा नहीं है कि इन्होंने मूल्यों को पूरी तरीके से त्याग दिया, इन्होंने दर्शन को पूरी तरीके से त्याग दिया। दर्शन मतलब मूल्य, तो इनका मतलब था कि इन्होंने मूल्यों को छोड़ करके यहाँ पर वैज्ञानिक पद्धति को नहीं अपनाया। ये जो वैज्ञानिक साइंटिफिक मेथड, एकदम साइंटिफिकली इन्होंने चीज़ों को एकदम प्रमाणित करने की बात कही, इस आधार पर इन्होंने राजनीति विज्ञान को कहा। उन्होंने कहा कल्पना के आधार पर नहीं होना चाहिए। मोटा मोटा समझ लो आप कि इन्होंने कहा कि कल्पना के आधार पर कुछ नहीं होना चाहिए, सिर्फ एज्यूम कर लिया हो गया, क्या हो सकता है, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको प्रमाणित करना पड़े, और प्रमाण जहां पर शब्द आता है वो साइंटिफिकली बहुत एकदम होता है। तो साइंटिफिकली आपको साइंटिफिकली आपको यहाँ पर प्रयास करना पड़ेगा कि किसी भी राजनीति विज्ञान के अध्ययन को समझने के लिए। लेकिन ऐसा नहीं है कि उसमें हम मूल्यों को भी भूल जाएं, उसमें मूल्यों का भी कुछ ना कुछ योगदान होगा, जरूर होगा। लेकिन आगे चल करके ये पद्धति भी उतनी प्रभावकारी नहीं हुई, तो इसी को देखते हुए फिर उत्तर व्यवहारवाद का यहाँ पर जन्म हुआ। लेकिन हम बात कर रहे थे कि इसको एक बार फिर से शॉर्ट में समझ लें, संक्षेप में, तो बेहतर होगा। हमने बात कही थी परंपरागत दृष्टिकोण क्या होता है, तो सबसे पहले आपको यही समझना है कि जो परंपरागत दृष्टिकोण है वो राज्य और सरकार का अध्ययन है, राज्य और सरकार का अध्ययन है। अगर आप ये समझ गए कि राज्य और सरकार का अध्ययन है, इसका मतलब क्या हुआ कि ये सिर्फ संस्था की बात कर रहा है, कि ये सिर्फ संस्थाओं की बात कर रहा है कि राज्य और सरकार का अध्ययन होता है। कैसे राज्य सरकार का अध्ययन होगा बिना व्यक्तिक, क्योंकि व्यक्त जितनी भी राजनीतिक गतिविधियां होती हैं, क्रियाकलाप होते हैं, वो सारे व्यक्तिक आधार पर ही आप कहेंगे ना। हालांकि आपने समूह के आधार पर इस चीज़ को कहा कि रा, राज्य सरकार का अध्ययन होता है, लेकिन व्यक्ति को भी जो मानवीय क्रियाएं हैं उनको शामिल करना पड़ेगा, ठीक है। तो फिर जाकर के आधुनिक दृष्टिकोण का प्रतिपादन हुआ और इसमें ये जो परंपरागत दृष्टिकोण था ये मूल्यों और आदर्शों पर आधारित था, लेकिन इन्होंने पूरी तरीके से मूल्यों और आदर्शों को नहीं छोड़ा। ध्यान रखिएगा, छोड़ा लेकिन पूरी तरीके से ना छोड़ते हुए, क्योंकि कहीं ना कहीं अंश तो उसमें विद्यमान था ही। इन्होंने वैज्ञानिक वैज्ञानिक तरीके पर बहुत ही ज़्यादा प्रबल तरीके से यहाँ पर बात कही है कि आप तथ्यों को एकत्रित करो और तथ्यों के आधार पर चीज़ों को यहाँ पे उसको विस्तृत करो, उसके आधार पर निकालो कि राजनीति विज्ञान एक विज्ञान के रूप में काम करता है। राजनीति विज्ञान का मतलब जो राजनीति विज्ञान है वो क्या है, ठीक, इस बात के विषय में जो अपना प्रमाण है उसको प्रस्तुत करो। वो प्रमाण कब प्रस्तुत हो सकता है, वो आप प्रस्तुत कर सकते हैं विज्ञान के माध्यम से ही, तथ्यों के माध्यम से ही। और अगर आपने तथ्य एकत्रित कर लिए हैं तो उसको प्रमाणित करने के लिए आपको वैज्ञानिक पद्धति का उपयोग करना ही पड़ेगा। ये पूरी जो व्यवहारवाद का एक सीरीज था। वैसे आप बुक में देखोगे तो बहुत सी चीज़ें आपको मिलेंगी, आपको बस समझना है कि क्या है, ठीक है। और बाकी बुक में नोट्स वगैरह क्वेश्चन कैसे आएंगे वो तो आपको नोट्स मिल जाएगा, और करना भी आप ही को है, वो थोड़ा फिर अलग ही हो जाएगा, लेकिन समझना है कि व्यवहारवाद था क्या, ठीक है, और इसका उदय क्यों हुआ, क्यों हुआ, क्योंकि द्वितीय विश्व युद्ध की घटना घट गई। जैसे ही हम कल्पना कर रहे थे, जैसा हम, क्योंकि कल्पना पर ही परंपरागत दृष्टिकोण आधारित था, और द्वितीय विश्व युद्ध का घट, घटना यानी द्वितीय विश्व युद्ध होना तो एक राजनीतिक गतिविधि थी ना, तो राजनीतिक गतिविधि थी तो इसके पीछे जो पूरा हाथ था वो राजनीति विज्ञान का ही था। तो राजनीति विज्ञान को ही जब आप गलत ठहराओगे तो द्वितीय विश्व युद्ध होगा। हालांकि इस आधार पर कहा गया कि अगला विश्व युद्ध नहीं होगा, लेकिन वर्तमान संदर्भ की परिस्थितियां कुछ और ही बता रही हैं, और ही और ही कहना चाहती हैं, तो उस संदर्भ में भी हमें ध्यान रखना चाहिए। यहाँ पे इसके बाद हम उत्तर व्यवहारवाद पे बात करेंगे। आज के लिए फिलहाल इतना ही है, क्योंकि ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था। और उत्तर व्यवहार यानी कि पोस्ट behaviourism का जो चैप्टर है वो हम कल इस पर बात करेंगे। इन चीज़ों में बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। हमने थोड़ा सा ऊपर नीचे करके इसलिए बताया है क्योंकि हम वैज्ञानिक आधार पे पद्धति है इसको बाद में बताना चाहते थे, क्योंकि दोनों मेथड आपके वैज्ञानिक पद्धति पर ही पूरी तरीके से निर्भर है, ठीक है। क्योंकि अगर आपने मान लीजिए व्यक्तिगत आधार पे कह भी दिया कि राजनीति विज्ञान का अध्ययन, अगर आपने आनुभविक आधार पर कर भी दिया राजनीति विज्ञान का अध्ययन, तो उनको प्रमाणित करने के लिए आपको वैज्ञानिक आधार लाना पड़ेगा, साइंटिफिक मेथड लाना पड़ेगा। आप कल्पना के आधार पर उन चीज़ों को नहीं कह सकते कि ये राजनीति विज्ञान का अध्ययन है। ये नहीं कह सकते कि सिर्फ राज्य का अध्ययन है, सरकार का अध्ययन है। आपको साइंटिफिकली उस चीज़ को प्रूव करना पड़ेगा, और प्रूव करने के लिए बिना वैज्ञानिक पद्धति के आप इसका प्रयोग नहीं कर सकते, कदापि नहीं कर सकते। इसी वजह से हमने पहले इसको बताया, फिर इसको बताया, और फिर इसके लिए हमने वैज्ञानिक आधार की पद्धति पर जो है उसको बात की। वो तीन बहुत इंपॉर्टेंट हैं, आपकी बुक में कुछ और भी दिए हो सकते हैं। हो सकता है कि राजनीतिक व्यवस्था का एक स्वरूप दिया हो जिसमें कहा गया हो कि राजनीतिक व्यवस्था, जी हाँ, यहाँ पर काफ़ी चीज़ें हैं कि राजनीतिक मानवीय क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है, राजनीतिक राजनीति शास्त्र शक्ति का अध्ययन करता है, राजनीति शास्त्र राजनीतिक व्यवस्था का अध्ययन करता है, राजनीति शास्त्र निर्णय और प्रक्रिया का अध्ययन करता है। ये तो आधुनिक दृष्टिकोणों के सभी को मिलाकर के विचार थे, लेकिन व्यवहारवाद में क्या बात कही गई है वो इन तीन आधारों पर कही गई है, और तीन आधार आपके प्रमुख थे जिन पर पूरा आपका व्यवहारवाद जो है वो आधारित है। आधुनिक दृष्टिकोण के आधार पर तो हम कह ही सकते हैं कि हमें अपने जीवन के राजनीतिक पक्ष का अध्ययन नहीं, हमें अपने मानवीय जीवन के जितने भी पक्ष हैं उनका अध्ययन करना चाहिए। बिना उनके अध्ययन के सभी जीवन के पक्ष को, जीवन के जितने भी पक्ष हैं बिना उनका अध्ययन किए हम ये नहीं कह सकते कि राजनीति विज्ञान की परिभाषा आधुनिक दृष्टिकोण के आधार पर। ठीक है, तो ये पूरा आपका आधुनिक दृष्टिकोण के आधार पर हमने व्यवहारवाद को समझा। हो सकता था कि राजनीति विज्ञान आधुनिक दृष्टिकोण इस पर एक अलग चैप्टर भी बन जाता, जैसा कि आपकी बुक में भी दिया हुआ है, फिर हम व्यवहारवाद को अलग पढ़ाते, फिर उत्तर व्यवहारवाद को। लेकिन कहीं ना कहीं जो आधुनिक दृष्टिकोण है वो व्यवहारवाद का ही एक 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 पक्ष है, ये दोनों पक्ष हैं और इनको अलग नहीं किया जा सकता। इसी वजह से हमने इंटरलिंक करके चीज़ों को समझा दिया है, क्योंकि अब उतना समय भी नहीं बचा है कि हम आपको चीज़ों अच्छे से डिटेल में समझा सकते, लेकिन इतना ही आपको कम वीडियो में हमने समझाने का पूरा प्रयास किया। आई होप आई होप कि जितना भी मैंने समझाया आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और अगला जो है क्लास कल होगी उत्तर व्यवहारवाद पे। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। हमारे साथ जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।